तो बच्चों कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज का ये वीडियो क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ का जो आपका हिंदी सब्जेक्ट है, इसका एक इंपॉर्टेंट सैम्पल क्वेश्चन पेपर इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। और ये हमारा हिंदी का आठवां सैम्पल पेपर होने वाला है। जी हाँ बच्चों, ये हमारा हिंदी का आठवां सैम्पल पेपर है। आपका जो 19 फरवरी को एग्ज़ाम होने वाला है ना, 19 फरवरी 2024 को जो आपका बोर्ड एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए, ठीक है। तो अगर आप अपने बोर्ड एग्ज़ाम की तैयारी बहुत अच्छे से करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। इसके अंदर जो भी हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पिछले 10 साल का अगर आप पेपर उठा करके देखेंगे तो ये क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो रखे हैं, तो आपकी परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, महत्वपूर्ण हो जाते हैं ये क्वेश्चन जो हम लोग इस सैम्पल पेपर में डिस्कस करेंगे, ठीक है। वीडियो पूरा देखिएगा और चैनल पर अगर आप नए आ गए हैं, Vidyalay Study Point को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। जैसे ही आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बगल में आपको बेल का घंटी घंटा कुछ भी कह सकते हैं उसका आइकन देखने को मिलेगा, उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि जो भी हम नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाया करे और आपकी जो तैयारी है एग्जाम्स के लिए वो और भी बेहतर से बेहतर तरीके से हो सके। साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा बच्चों, जितना ज़्यादा वीडियो को आप लाइक करते हैं उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस को बनाने के लिए, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो क्लास ट्वेल्थ है हमारा, सब्जेक्ट है हिंदी ऐच्छिक, जिसको इंग्लिश में आप हिंदी इलेक्टिव भी कहते हैं, और इसका सब्जेक्ट कोड रहेगा आपका डबल जीरो टू करके, ठीक है। और हिंदी का जो आपका पेपर होगा वो तीन घंटे का होगा। अधिकतम अंक जो रहने वाले हैं वो अस्सी रहने वाले हैं, यानी कि अस्सी नंबर का आपका पेपर आएगा। बात करें अगर आपसे आपके बोर्ड के पेपर की, तो जो आपका बोर्ड का पेपर होगा वो कुछ इस तरह का होगा। फॉर्मेट जो होगा इस तरह का रहता है आपका। एग्जाम्पल के लिए सिर्फ मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ, जैसे कुछ भी आपका एक सीरीज नंबर आ सकता है, ठीक है। सेट नंबर वन है यहाँ पर जो मैंने ले रखा है, टोटल चार सेट आपका आता है। नीचे चले तो यहाँ पर आपको कोड नंबर, ठीक है, इस तरह से देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर लिखना होता है, ठीक है। तो ये आपके बोर्ड के पेपर का पैटर्न है बच्चों, ध्यान रखिएगा। इसके नीचे चले तो यहाँ पर आपको सामान्य निर्देश दिया गया है, वीडियो पॉज करके इसको आप रीड कर सकते हैं। इससे पहले मैंने जो सात सैम्पल पेपर के वीडियोस बनाए हैं उसके अंदर सामान्य निर्देश को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है, ठीक है। सामान्य निर्देश में बेसिकली यही बताया गया है आपका कि जो आपका प्रश्न पत्र है यानी क्वेश्चन पेपर है ये वाला, वो दो खंडों के अंदर बटा हुआ है, खंड अ और खंड ब करके। जो आपका खंड अ रहेगा, जिसको इंग्लिश में आप सेक्शन ए भी कह सकते हैं, इसके अंदर वस्तु परक प्रकार के जो प्रश्न होते हैं आपसे पूछे जाएंगे, यानी एमसीक्यू बेस्ड ज़्यादातर क्वेश्चन यहाँ पर हमसे पूछे जाएंगे। और जो आपका खंड ब रहेगा इसके अंदर यहाँ पर वर्णनात्मक प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे कि भैया डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेगा और उसका आंसर आपको लिखना है, कोई भी एमसीक्यू वहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। बाकी आप वीडियो पॉज करके रीड भी कर सकते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें रहीं जो आपका 19 फरवरी 2024 को हिंदी सब्जेक्ट का बोर्ड एग्जाम होने वाला है उससे संबंधित। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। बाकी हम सब ने मिल करके आपके लिए हिंदी के 20 सैम्पल पेपर्स बनाए हैं। अगर आप इन सैम्पल पेपर्स को लेकर के अपनी तैयारी को और ज़्यादा अच्छा करना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। अगला जो आप क्लिप देखेंगे वो उसी से संबंधित होने वाला है, तो अगला क्लिप देखिए बच्चों।
हम आपके लिए लेकर के आए हैं हिंदी के 20 सैम्पल पेपर्स। जी हाँ बच्चों, अगर आप इन 20 सैम्पल पेपर्स की तैयारी करते हैं तो आप अपने बोर्ड एग्जाम्स में बहुत अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं। आज ही इन सैम्पल पेपर्स को लीजिए और अपने बोर्ड एग्जाम की जो तैयारी है उसको नेक्स्ट लेवल पर लेकर के जाइए। इन सैम्पल पेपर्स के अंदर हमारा आज तक का सारा एक्सपीरियंस आपको देखने को मिलेगा। तो सैम्पल पेपर लेने के लिए स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए और पचास प्रतिशत की भारी छूट का लाभ उठाइए।
तो हम लोग आ गए हैं खंड अ के अंदर, जिसको इंग्लिश में आप सेक्शन ए भी कहते हैं। इसके अंदर वस्तु परक प्रकार के जो प्रश्न होते हैं हमसे पूछे जाएंगे और उसका उत्तर हमें देना है। तो चलिए देखते हैं एक एक करके क्वेश्चंस को। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर सर्वाधिक उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प चुन करके लिखिए। तो यहाँ पर आपको एक गद्यांश दे दिया है, पैसेज दे दिया है, इसको आपको पढ़ना है और इसके आधार पर जो आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसका आंसर आपको लिखना है बच्चों। तो गद्यांश कुछ इस प्रकार से आपका कि विद्वानों का यह कथन बहुत ठीक है कि विनम्रता के बिना स्वतंत्रता का कोई अर्थ नहीं है। जो विद्वान लोग हैं, बड़े-बड़े महान लोग हैं, उनका ये जो कथन है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि बिना विनम्रता के जो स्वतंत्रता है इसका कोई अर्थ नहीं है। अगर आप विनम्र नहीं हैं स्वभाव के तो स्वतंत्रता का कोई मतलब ही नहीं बनता है, ठीक है। इस बात को सब लोग मानते हैं कि आत्मसंस्कार के लिए थोड़ी बहुत मानसिक स्वतंत्रता, अ, जो है कि परमाश्वर जो है, चाहे उस स्वतंत्रता में अभिमान और नम्रता दोनों का मेल हो, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से आपका ये गद्यांश दिया गया है। वीडियो पॉज करके पूरा का पूरा आप रीड कर सकते हैं और इसके बेसिस पे जो हमसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उनको हल करने का प्रयास हम लोग करते हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हैं इस तरह से आपका पूरा ये दिया गया है। इसके आधार पर पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या पूछ रहा है हमसे कि विनम्रता के बिना किसका अर्थ नहीं होता है। तो विनम्रता के बिना बच्चों, जैसा कि हमने पढ़ा, स्वतंत्रता का कोई अर्थ नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानसिक स्वतंत्रता किसके लिए आवश्यक है? तो मानसिक स्वतंत्रता बच्चों आत्मसंस्कार के लिए आवश्यक है। ओके, अगला क्वेश्चन, आत्मनिर्भर मनुष्य कैसे नहीं रहता है? तो जो आत्मनिर्भर मनुष्य होता है वो परमुखी, अ, जो सॉरी पर मुखापेक्षी जो है इस तरह से नहीं रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डब्बूपन का क्या दुष्परिणाम होता है? तो डब्बूपन का दुष्परिणाम होता है वह त्वरित निर्णय नहीं ले सकता है, ठीक है। यहाँ पर एक चीज़ मैं और क्लियर कर दूं जो मैंने पचासियों बार बोल रखा है आपसे कि जो हम आपको गद्यांश करवाते हैं, काव्यांश करवाते हैं, सेम टू सेम आने की संभावना बिल्कुल, अ, बहुत ज़्यादा कम रहता है आपका, ठीक है, क्योंकि ये यूनिक आता है आपके पेपर में, ध्यान रखिएगा, ठीक है।
लेकिन हम आपको ये करवाते क्यों हैं, गद्यांश हो गया, काव्यांश हो गया, ताकि आपकी प्रैक्टिस हो सके। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आसानी से अपने पेपर में इन क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है बच्चों, इसीलिए हम आपको इस तरह से प्रैक्टिस करवाते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या है हमारा कि आत्ममर्यादी व्यक्ति कैसा होता है। तो जो आत्ममर्यादी व्यक्ति होता है ये आपका आत्मसंस्कारित होता है। ठीक है, चलिए जी अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर क्या पूछ रहा है, युवा को किस बात का ध्यान रखना चाहिए। जो युवा होते हैं, यंग लोग होते हैं, उनको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि उनकी आकांक्षाएं उसकी योग्यताओं से बड़ी हुई है। ठीक है, इस बात का उनको ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सच्ची आत्मा का क्या अर्थ है। तो सच्ची आत्मा का अर्थ होता है बच्चों जो हर दशा में अपनी राह निकालती है। ठीक है, ग वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अवगुण शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है। तो अवगुण जो सो कि ये जो शब्द है इसके अंदर उपसर्ग है बच्चों आपका अव। देखिए उपसर्ग क्या होता है आपको पता ही होगा, वह वर्ड एक तरह से जो कि किसी शब्द के आगे लग करके उसका मतलब बदल दे। ठीक है, जैसे आकार, मैं लिखता हूँ यहाँ पर आकार और मैं यहाँ नी लगा देता हूँ इस तरह से, है ना, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, निराकार हो जाएगा। ठीक है, तो उसी प्रकार से यहाँ पर गुण, और गुण के आगे अगर मैं अव लगा दूं तो ये क्या हो जाएगा, अवगुण। ठीक है, तो यहाँ पर इसका उपसर्ग क्या होगा, यहाँ पर अव होगा। ओके, नेक्स्ट, डब्बूपन कैसे व्यक्ति के विकास में बाधक हो सकता है। तो जो डब्बूपन है बच्चों, वो डब्बूपन से निर्णय स्थिर नहीं रह पाता, जिससे उसका विकास हो और रुकता है। ठीक है, तो ग वाला विकल्प आपका यहाँ पर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, गद्यांश के लिए उचित शीर्षक क्या हो सकता है। जो हमने गद्यांश पढ़ा समझा उसके आधार पर आपको बताना है कि सही टाइटल क्या हो सकता है उसका। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं विनम्रता का महत्व। ठीक है, क्योंकि विनम्रता की बात यहाँ पर की गई है बच्चों। ओके, अगला प्रश्न देखिए, अब हम लोग दूसरे प्रश्न के अंदर आ गए हैं। यहाँ पर आपको काव्यांश दे दिया है, काव्यांश को पढ़ना है और इसके आधार पर जो हमसे प्रश्न पूछे जाएंगे उनको हल आपको करना है। तो इस तरह से काव्यांश आप देख सकते हैं, वीडियो पॉज करके पूरा का पूरा रीड कर सकते हैं। इसके आधार पर जो हमसे प्रश्न पूछे जाएंगे उनको हल करते हैं हम लोग। ठीक है, तो ये देख सकते हैं इस तरह से आपका एक काव्यांश दिया गया है बच्चों। देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या है कि कवित्री को बार बार बचपन की याद क्यों आती है। तो कवित्री को बार बार बचपन की याद इसीलिए आती है क्योंकि बचपन के दिन बहुत ज़्यादा मधुर होते हैं, बच्चे सबको प्यारे लगते हैं, बचपन के दिन स्वच्छंद और उल्लासपूर्ण होते हैं। तो उपरोक्त सभी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इन तीनों ही कारणों की वजह से जो कवित्री है उसको बार बार बचपन की याद आती है। ओके बच्चों, ठीक है। और देखिए कई सारे बच्चे बोलते हैं कि सर क्वेश्चन कहाँ से आ जाता है, तो क्वेश्चन जो काव्यांश है आपका या गद्यांश होता है उसी के अंदर से क्वेश्चन बनता है और आंसर भी उसी के अंदर से आपको लिखना होता है ढूंढ करके। जो पहला क्वेश्चन होगा आपका गद्यांश वाला, उसमें तो ईजिली आंसर मिल जाएगा एक तरह से मान लीजिए, लेकिन जो आपका काव्यांश वाला क्वेश्चन होता है ना वो थोड़ा सा मुश्किल होता है, ठीक है। तो उसको समझना पड़ता है आपको, ओके बच्चों। और समझने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, बिल्कुल ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, तभी आप उसको समझ पाएंगे। तो इस चीज़ों का खास ध्यान रखिएगा। दूसरा क्वेश्चन देखिए बच्चों यहाँ पर क्या है कि नंदनवन का प्रयोग किसके लिए किया गया है, तो नंदनवन का जो प्रयोग है अपने घर के लिए किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बचपन की कौन सी बात भूली नहीं जा सकती है? तो बचपन की अगर वो बात की हम यहाँ पर चर्चा करें कि जो भूली नहीं जा सकती है, तो चिंता रही जीवन था जब आपका बचपन था, तो आपको थोड़ी ना चिंता था कि भैया बोर्ड एग्ज़ाम देना है, क्लास फाइव का एग्ज़ाम देना है, जीवन में कुछ करना है, कोई चिंता नहीं रहता है, ठीक है। उल्लासपूर्ण खेलना कूदना होता है उस टाइम पे, मस्त एकदम मन करता है अरे भाई चल खेलते हैं यार, ठीक है। किसी भी अंकल से ऐसे ही रैंडमली बात करने लग जाते हैं, कुछ भी मतलब कुछ भी बच्चे करने लग जाते हैं क्योंकि उनको उतना ज्ञान नहीं होता है, ठीक है। और जब हम बच्चे होते हैं तो हमारे मन में होता है यार काश हम बड़े हो जाए, जल्दी से जल्दी बड़े हो जाए, ठीक है। और जब बड़े हो जाते हैं तो मन करता है यार काश हम छोटे ही रहते, ठीक है। आगे देखिए और कुछ बताया गया है कि मचलना माता पिता से अपनी हठ पूरी करवाना। हम अपनी मम्मी पापा से कैसे बचपन में अपनी जो भी जिद होती थी वो पूरी करवाते थे कि मुझे ये खिलौना चाहिए तो चाहिए, इस तरह से करके, है कि नहीं। कई बच्चे देखता हूँ मैं बिल्कुल ज़िद्दी होते हैं, ठीक है। और जो कि जो है होना भी चाहिए, क्योंकि देखिए बचपन सबका बार बार नहीं मिलता है, एक बार ही बचपन मिलता है, लाइफ एक ही बार मिलती है, तो हर एज जो है उसको एंजॉय करना चाहिए व्यक्ति को, ठीक है। तो इस तरह से आपका यहाँ पर उपरोक्त जो सभी है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर क्या पूछ रहा है हमसे कि बड़े बड़े मोती से आंसू जयमाला पहनाते थे, पंक्ति में निहित अलंकार का नाम बताइए। इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इसके अंदर उपमा अलंकार है बच्चों। कौन सा अलंकार है? उपमा अलंकार। नेक्स्ट क्वेश्चन कि कवित्री की बिटिया हाथ में क्या लेकर आई थी? तो कवित्री की जो बिटिया थी हाथ में मिट्टी लेकर के आई थी। क्या लेकर आई थी बच्चों? मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन, काव्यांश में निहित रस कौन सा है? तो इस काव्यांश में जो रस है बच्चों वो वात्सल्य रस है। कौन सा रस है बच्चों? वात्सल्य रस। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में तत्सम शब्द छांटिए। तो इसके अंदर आपको तत्सम शब्द बताना है, तो वो है आपका निर्भय, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कवित्री किसको बुला रही थी? तो जो कवित्री थी बच्चों आपका वो बचपन को बुला रही थी। किसको बुला रही थी? बचपन को। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करते चलिए बच्चों, आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है इसी तरह की वीडियोस को बनाने के लिए। तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर अगर आप नए आ गए हैं, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। जैसे ही आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बगल में आपको बेल का घंटी घंटा कुछ भी कह सकते हैं उसका आइकन देखने को मिलेगा, उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि जो भी हम नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाए करे, आपकी जो तैयारी है एग्जाम्स के लिए वो और भी बेहतर से बेहतर तरीके से हो सके। अब हम लोग आ गए हैं अभिव्यक्ति और माध्यम वाली जो आपकी पुस्तक है इस पर आधारित प्रश्नों के अंदर। तो अभिव्यक्ति माध्यम के आधार पर यहाँ पर हमसे एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसका आंसर देना है। तो चलिए देखते हैं एक एक करके। तीसरे के पहले में यहाँ पर इस तरह से क्वेश्चन है कि एंकर बाइट क्या है। तो देखिए बच्चों, एंकर बाइट जो होता है वो होता है घटना के प्रत्यक्ष दर्शियों का कथन, ये एंकर बाइट होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेडियो समाचार की संरचना किस शैली पर आधारित होती है? जो रेडियो समाचार होता है इसकी जो संरचना होती है, स्ट्रक्चर होता है, ये किस स्टाइल पर होता है? तो ये होता है बच्चों आपका उल्टा पिरामिड शैली पर, जिसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ को सबसे पहले रखा जाता है, फिर उससे कम इंपॉर्टेंट, फिर उससे कम इंपॉर्टेंट, और ये सिलसिला तब तक चलता रहता है जब तक आपका रेडियो का समाचार खत्म नहीं हो जाता, एंड नहीं हो जाता बच्चों, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि सार्वजनिक तौर पर उपलब्ध तथ्यों, सूचनाओं तथा आंकड़ों की गहराई से छानबीन करने वाली विशेष रिपोर्ट को कहते हैं। तो इसको क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं बच्चों इन डेप्थ रिपोर्ट, जिसके अंदर एकदम इन डेप्थ में जाकर के चीज़ों को बाहर निकाला जाता है, उसके ऊपर रिपोर्ट तैयार की जाती है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, मोहन पत्रकार है, उसकी रुचि खेल संबंधी समाचारों में है, संपादक द्वारा उसे खेल संबंधी समाचार लाने का कार्य प्रदत्त किया जाता है, इस विभाजन को कहते हैं। तो इसको क्या कहते हैं बच्चों? तो इसको कहते हैं बीट। ओके बच्चों, पांचवा क्वेश्चन देखिए बच्चों, यहाँ पर क्या पूछ रहा है कि पत्रकारों द्वारा सूचनाएं पाठकों, दर्शकों और श्रोताओं तक पहुंचाने के लिए जो है सो कि लेखन के जिस विभिन्न रूपों का प्रयोग करते हैं उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं बच्चों यहाँ पर आपका पत्रकारीय लेखन, ठीक है। तो ग वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए आगे चलते हैं और आगे देखते हैं कैसा प्रश्न है। तो अब हम लोग जो यहाँ पर प्रश्न देखने वाले हैं वो आपका पाठ्य पुस्तक अंतराल भाग दो जो है इस पर आधारित होने वाला है। तो देखते हैं, यहाँ पर आपको काव्यांश दे दिया है, वीडियो पॉज करके पूरा का पूरा रीड आप कर सकते हैं। इसके आधार पर जो हमसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे उनको हल करने का हम लोग प्रयास करते हैं, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं इस तरह से आपका दिया गया है और इसी के आधार पर यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन हमसे पूछ लिया कि फुटपाथ पर चलते चलते कवि ने क्या जाना। तो फुटपाथ पर चलते चलते कवि ने जाना कि वसंत ऋतु में होने वाले प्राकृतिक परिवर्तन, ठीक है। चलिए अगला अगला क्वेश्चन या प्रश्न देख लेते हैं कि इससे पहले कवि को वसंत के आने की सूचना कैसे मिलती थी। तो इससे पहले कवि को वसंत के आने की सूचना कैलेंडर से मिलती थी, कविताएं पढ़ने से मिलती थी, दफ्तर की छुट्टी से मिलती थी, ठीक है। तो इस हिसाब से उपयुक्त सभी यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है कि इसके पहले कवि वसंत के विषय में क्या नहीं जानता था। तो इसके पहले कवि वसंत के विषय में ये नहीं जानता था कि वसंत ऋतु में प्रकृति के परिवर्तनों का अनुभव हमें देखने को मिलता है। जो वसंत ऋतु आती है उसके अंदर जो प्रकृति के परिवर्तन होते हैं, ठीक है, उसका अनुभव हमें देखने को मिलता है। कवि जो है इसके बारे में नहीं जानता था।
नेक्स्ट, नंदनवन होवेंगे यश जो कि यशस्वी में शब्द जो की शक्ति है, तो यहाँ पर जो शब्द शक्ति है वो है व्यंजना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दहर दहर बहकेंगे कहीं ढाक के जंगल में बिंब है, तो यहाँ पर आपका दृश्य करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, अब हम लोग आ गए हैं पांचवें क्वेश्चन के अंदर। यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है कि निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर उस पर आधारित दिए गए प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प चुन करके लिखिए। तो यहाँ पर आपको गद्यांश दे दिया है, इसको पढ़ना है, इसके आधार पर जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे हमसे उसका आंसर देना है। तो आप यहाँ वीडियो पॉज करके गद्यांश पूरा पूरा पढ़ सकते हैं और इसके बेसिस पे हमसे देखते हैं किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन है कि गद्यांश में रूप का आशय क्या है? तो गद्यांश में रूप का आशय है कोई नहीं। क्या है बच्चों? कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक किस मादक शोभा पर बलिहारी होने की बात कर रहा है? तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कुटज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, धधकती लू किसका प्रतीक है, का अभिप्राय क्या है? तो यहाँ पर हो जाएगा यमराज का दारुण निस्व जो की श्वास, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन, पाषाण की कारा में जो है कि रुद्ध अज्ञात जल स्रोत से रस खींचकर सरस कौन बना हुआ है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कुटज बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक को कुटज से ईर्ष्या क्यों होती है? तो लेखक को कुटज से ईर्ष्या इसलिए होती है क्योंकि सूने गिरी कांतर में भी मस्त खड़ा रहता है, अज्ञात जल स्रोत से बर जैसे कि बर बस ही रस खींच लेता है और धधकती लू में भी हरा भरा वो रहता है। इन सभी कारणों की वजह से जो लेखक है उसको कुटज से ईर्ष्या है बच्चों। ओके, अब हम लोग आ गए हैं आपकी जो पाठ्य पुस्तक है अंतराल भाग दो, उस पर आधारित प्रश्नों के अंदर। तो यहाँ पर उससे जो आपकी अंतराल भाग दो वाली पुस्तक है उस पर रिलेटेड आपका एमसीक्यू क्वेश्चन पूछा जाएगा उससे रिलेटेड और उसका आंसर हमें देना है। तो पहला क्वेश्चन देखिए क्या है कि भैरव को सूरदास के प्रति उकसाने का कार्य किसने किया? तो भैरव को सूरदास के प्रति उकसाने का कार्य किया जगधर ने। किसने किया बच्चों? जगधर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, चूल्हा ठंडा किया होता तो दुश्मन का कलेजा कैसे ठंडा होता, यह किसका कथन है? तो ये जो कथन है बच्चों ये नायक राम का है। किसका बच्चों? नायक राम का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अपने बच्चे के प्रति माँ के ममत्व को लेखक कब समझ पाया? तो अपने बच्चे के प्रति माँ के ममत्व को लेखक तब समझ पाया जब बत्तखों को अपने अंडे सेते हुए देखा उसने, ठीक है, उसको देखकर। नेक्स्ट क्वेश्चन, माँ जा मनाहू मीन कह व्यापा किससे संबंधित है? तो ये आपका राजा दशरथ राम के विरह में कह रहे हैं, इससे संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट, कुमुद क्या होता है? तो कुमुद बच्चों यहाँ पर आपका एक जल पुष्प होता है, कुइया होती है, कोको बेली होता है आपका, ठीक है, कोको बेली, इस हिसाब से उपरोक्त सभी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, आज की सभ्यता नदियों के पानी को कैसा बना रही है? तो आज की जो सभ्यता है वो जो नदियों का पानी है उसको गंदे नाले के समान बना रही है बच्चों। अगला प्रश्न देखिए कि तीन तीन जो सो कि फिन फिन करती बह रही थी मैं, कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर आपका जो अलंकार है वो अनुप्रास अलंकार है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर हमारा हिंदी का आठवां जो सैंपल पेपर था उसका ये part 1 वाला वीडियो यहाँ तक हम एंड कर देते हैं। इसका अगला जो वीडियो आएगा part 2 वाला, जिसके अंदर ये वाला सैंपल पेपर, आठवां सैंपल पेपर हिंदी का हम पूरी तरह से समाप्त कर देंगे, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज की इस वीडियो के लिए इतना ही बच्चों।
बस।
बच्चों यही था आज का ये वीडियो। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए। जितना ज़्यादा वीडियो को आप लाइक करते हैं उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस को बनाने के लिए। चैनल पर अगर आप नए आ गए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। जैसे ही आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बगल में आपको बेल का घंटी या घंटा कुछ भी कह सकते हैं, उसका आइकन देखने को मिलेगा, उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि जो भी हम नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाया करे और आपकी जो तैयारी है एग्जाम्स के लिए वो और भी बेहतर से बेहतर तरीके से हो सके। आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम। और हाँ बच्चों, अगर आप हिंदी के 20 सैंपल पेपर्स लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिख रहे इस व्हाट्सअप नंबर पर कांटेक्ट करके ले सकते हैं। वैसे तो ये वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है, लेकिन अगर अभी आप लेंगे तो केवल आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ में हिंदी के 20 सैंपल पेपर्स देखने को मिल जाएंगे, जिसकी, जिसको लेकर के आप अपनी एग्जाम्स की जो तैयारी है उसको और अच्छा कर सकते हैं, नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकते हैं। ठीक है, जय हिंद।